इस लेक्चर में इंडिया और ताइवान के रिलेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए है, इंडिया और ताइवान ने एक नेगोशिएशन स्टार्ट की है, यानी कि समझौता स्टार्ट किया है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बढ़ाई जाएगी दोनों देश के बीच में। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट मतलब जब इंडिया से ताइवान में कोई माल जाएगा या ताइवान से इंडिया में कोई माल आएगा तो उन पर टैक्स ना लगे, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती है वो टैक्स ना लगे। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यानी कि मुफ्त में व्यापार हो, ये समझौता एक नेगोशिएशन स्टार्ट करने की बात अभी चली इंडिया और ताइवान के बीच में। इन्होंने एक सेमी कंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी सेटअप की जाएगी, यानी कि यहाँ पे चर्चा की ताइवानीज फर्म है, ताइवानीज एक कंपनी है, वो इंडिया में एक कंपनी बनाएगी जो सेमी कंडक्टर बनाएगी। सेमी कंडक्टर यूज होते हैं आपके इलेक्ट्रॉनिक्स जो चीज़ें होती हैं, टीवी हुआ आपका या मोबाइल हुआ या कोई रेडियो या कोई इंस्ट्रूमेंट हुआ, उसमें सेमी कंडक्टर यूज होते हैं कंप्यूटर वगैरह में। तो ये जो एग्रीमेंट है इकोनॉमिक इंगेजमेंट दोनों कंट्रीज की इंक्रीज करेगा। सेमीकंडक्टर जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, ऐसी फैसिलिटी ताइवान, ये दूसरा सेकंड ऐसी फैसिलिटी डेवलप कर रहा है इंडिया में। पहली डेवलप की है यूनाइटेड स्टेट्स में और ऐसा दूसरा प्लांट लगा रहा है इंडिया में, ताइवान लगाएगा। तो इंडिया की पोजीशन क्या है ताइवान पे? इंडिया की जो पॉलिसी है ताइवान को लेके वो क्लियर और कंसिस्टेंट है। दोनों का इंटरेक्शन ये आपस में प्रमोट करना चाहते हैं, जिसके थ्रू ट्रेड, इन्वेस्टमेंट और टूरिज्म ये प्रमोट करते हैं, यानी कि व्यापार और निवेश और जो पर्यटक हैं वो आते जाते रहे दोनों कंट्रीज में। गवर्नमेंट देखो ट्रेड, इन्वेस्टमेंट और टूरिज्म के साथ साथ कल्चर को भी प्रमोट करती है एक दूसरी कंट्रीज की। एजुकेशन के फील्ड में भी ये एग्रीमेंट करते हैं और भी पीपल टू पीपल एक्सचेंज करते हैं, यानी कि टीज, यानी कि लोगों के बीच में कल्चरल एक्टिविटीज करवाते हैं एक दूसरी कंट्री। लेकिन देखो इंडिया का कोई भी ताइवान से फॉर्मल रिलेशन नहीं है, फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन। वो क्यों नहीं है? वो इसलिए नहीं है क्योंकि ताइवान को चाइना रूल करता है, वन चाइना पॉलिसी जो चाइना की ताइवान के रिगार्डिंग। तो ये भी हम डिस्कस करेंगे कि चाइना की पॉलिसी क्या है वन चाइना इसके रिगार्डिंग, ताइवान के रिगार्डिंग। तो लेकिन दोनों कंट्रीज के बीच में ट्रेड और पीपल टू पीपल टीज ये इंक्रीज होती जा रही है और कई सालों से हैं, लगभग 25 साल हो गए हैं इंडिया और ताइवान के रिलेशन को। इनके बीच में देखो दोनों कंट्रीज के बीच में फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है, लेकिन वेरियस फील्ड हैं जिनमें कोऑपरेटिव ये कोऑपरेशन करते हैं, सहयोग करते हैं। 2010 से ही इंडिया ने इंडिया की जो वन चाइना पॉलिसी है ताइवान को लेके उसको इंडोर्स करना रिफ्यूज कर दिया था, मना कर दिया मानने से इंडिया ने वन चाइना पॉलिसी है जो ताइवान के रिगार्डिंग। इंडिया के लिए क्या सिग्निफिकेंस है ताइवान की, ताइवान का क्या इंपॉर्टेंस है इंडिया के लिए? देखो ताइवान क्या है, बहुत सारी कंट्रीज हैं जिनसे वो अपना इंटरेस्ट, यानी कि बहुत सारी कंट्री हैं जिनसे अपना वो रिलेशन और मजबूत करना चाहता है, इच्छुक है ताइवान। तो इस समय में जो चाइना है, चाइना को बुरा लगेगा क्योंकि चाइना तो चाहता है ना कि ताइवान बने पार्ट। ताइवान है कहाँ भाई साहब? ये देखो ताइवान यहाँ पे है, ये वर्ल्ड मैप देख रहे हो, ये चाइना देख रहे हो आप, इधर जो ये ताइवान है छोटा सा ये ताइवान है, और एक ये हांगकांग है, हांगकांग। इन दोनों पे वन चाइना पॉलिसी है ना जो, उसके थ्रू ये रूल करता है चाइना इस पे।
अब जैसे ही ताइवान किसी और कंट्री से रिलेशन बढ़ाता है तो ये मिलिट्री प्रेशर बढ़ा देता है, अपनी यहाँ पे नेवी भेज देता है, इधर जहाज शिप विप। ये चाइना इसे फोर्स भी करता है कि जब भी हमें लगा तो ताइवान दूर जा रहा है तो हम फोर्स के बल पे मिला लेंगे इसे इसमें ही। तो ये क्लेम करता है, अपना ही रूल क्लेम करता है चाइना ताइवान पे। लेकिन ताइवान ने भी ना कोई फॉर्मल इंडिपेंडेंट अभी घोषित नहीं किया कि चाइना से बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, आज़ाद है वो। तो ये इनके रिलेशन है। वे अहीड क्या हो सकता है? देखो इंडिया और ताइवान ये लगभग 25 साल से इनकी पार्टनरशिप है दोनों कंट्रीज़ की। म्यूचुअल एफर्ट्स किए हैं दोनों कंट्रीज़ ने, बायलैटरल एग्रीमेंट किए हैं एग्रीकल्चर में भी, कृषि के लिए, इन्वेस्टमेंट में, कस्टम कोऑपरेशन में, सिविल एविएशन में और इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन भी किए हैं और सारे ट्रेड के रिगार्डिंग दोनों ने एग्रीमेंट किए हैं। तो आगे क्या करने की ज़रूरत है? देखो दोनों कंट्री क्या है, मिलके एक टास्क फोर्स बना बैठा सकते हैं, यानी कि ग्रुप ऑफ एम्पावर्ड पर्सन, एक ग्रुप ऑफ पीपल को बैठा सकते हैं ताकि और कौन-कौन से दायरे हैं जिनमें आगे ट्रेड बढ़ा सकती है, मतलब इंडिया और चाइना के बीच, इंडिया और ताइवान के बीच में ट्रेड इंक्रीज हो सकते हैं और कौन-कौन से रोड मैप हो सकते हैं, इनको डिफाइन करने के लिए एक टास्क फोर्स बैठा सकते हैं दोनों कंट्री। और हेल्थ केयर के रिगार्डिंग भी, हेल्थ केयर के फील्ड में भी दोनों कंट्रीज कोऑपरेशन को एक्सपेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो ताइवान वैल्यूएबल पार्टनर हो सकता है इंडिया के लिए। बायो फ्रेंडली टेक्नोलॉजी में भी इनसे निपटने के लिए दोनों कंट्री कोऑपरेट कर सकती हैं। चाइना और ताइवान के रिलेशन का क्या बैकग्राउंड है? देखो चाइना रूल करता है वन चाइना पॉलिसी से। चाइनीज सिविल वार हुआ था, उसमें बहुत सारे नेशनलिस्ट राष्ट्रवादी थे, कुमो कुमोंटिंग बोलते हैं उनकी भाषा में इनको, तो इनको हरा के ये चाइना की तरफ भाग गए थे। मेनलैंड और आइलैंड है, मतलब देखो ये वाले जो हैं, ये इधर जब चाइना जब आज़ाद हुआ था 1949 में, तो यहाँ पे सिविल वार चल गया था, तो यहाँ से कुछ सारे नेशनलिस्ट इधर की तरफ भाग गए थे। तो इधर की तरफ भाग गए थे, इन्होंने ये लिया था कि हम जो है अलग से बनाना चाहते हैं अब अलग से कंट्री। तो ये जो ताइवान है, ये जो लोग हैं यहाँ पे आया था इसका लीडर, वो कहता था कि मेनलैंड जो चाइना है ना वो ये ताइवान है, लेकिन चाइना ये कहता है कि भाई साहब मेनलैंड चाइना है और आप भी चाइना का ही पार्ट हो। तो चाइना ने ये भी कहा कि जब भी जरूरत पड़ेगी फोर्स के जरिए, फोर्स के जरिए ये ताइवान को इंक्लूड कर लेगा चाइना में। अभी देखो वन चाइना पॉलिसी के थ्रू रूल करता है, यानी कि थोड़ी ऑटोनॉमी दी हुई है ताइवान को। ताइवान क्या है, सेल्फ गवर्न्ड है और डी फैक्टो इंडिपेंडेंट है। ये इंडिपेंडेंट तो है लेकिन इसके लिए डिप्लोमेटिक रिलेशन किसी और कंट्री के साथ सेटअप नहीं कर सकता ताइवान बिना चाइना की परमिशन के, क्योंकि इसने भी फॉर्मली देखो डिक्लेयर नहीं की है इंडिपेंडेंस, कभी भी मेनलैंड चाइना से डिपेंडेंस यानी कि आज़ादी डिक्लेयर नहीं की है। तो वन कंट्री टू सिस्टम है, फॉर्मूला है जो इसके थ्रू रूल करता है ताइवान को भी और हांगकांग को भी ये चाइना, ये सिमिलर एग्रीमेंट है दोनों के लिए, one country two system. Presently जो ताइवान है इस पे क्लेम ठोकता है चाइना की ये चाइना का ही पार्ट है और कोई भी कंट्री अगर इससे डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाती है तो उन, यानी कि मान लो कोई कंट्री मान लो रिकॉग्नाइज करती है इसको as a country, independent country, Azad country अगर इसे मानती है और उससे डिप्लोमेटिक रिलेशन करती है तो चाइना है जो मेनलैंड चाइना, तो ये चाइना भी उस कंट्री से कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं रखता है। चाइना है जो उस कंट्री से, जैसे मान लो इंडिया ने अगर डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित किए, ये तो भाई साहब बस ट्रेड कर रहा है इंडिया, कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है। तो अगर कोई कंट्री डिप्लोमेटिक रिलेशन करती है तो चाइना उससे डिप्लोमेटिक रिलेशन खत्म कर देता है, मना कर देता है, रिफ्यूज कर देता है।